नमस्कार, मैं tarun verma दिल्ली में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा एक ऐसे ट्रीटमेंट के बारे में, alcohol addiction के, एक ऐसे उपचार, एक ऐसे इलाज के बारे में जिसके बारे में शायद आपने ना सुना हो और जो बेहद नया ट्रीटमेंट है, जो अल्कोहल यूज़ डिसऑर्डर्स AUD में इम्प्लीमेंट किया जाने लगा है, जिसकी बहुत सारी एप्लीकेशंस देखी जाने लगी हैं और उसके बहुत सारे प्रोमिसेस हैं, मतलब बहुत चांसेस हैं कि अल्कोहल एडिक्ट्स या जिनको बहुत ज़्यादा लत है या आदत है अल्कोहल लेने की, वे बहुत अच्छा इस पर रिस्पॉन्स दिखाएंगे, क्योंकि शोध जो बताते हैं वो ये दिखा रहे हैं कि इस पर बहुत अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो मैं आपसे इस टेक्निक के बारे में बात करूंगा कि कैसे habit reversal training या habit reversal therapy alcohol use disorders में काम कर सकती है, उसमें फ़ायदा दे सकती है। आपको शायद ही इस टेक्निक के बारे में आसपास कहीं सुनने को, जानने को मिले। आपको शायद मुश्किल हो, आपका डॉक्टर शायद आपको ना बताए, पर कुछ साइकोलॉजिस्ट इस टेक्निक को बहुत अच्छे से और बहुत रिगरसली, मतलब काफ़ी एक्टिवली इस टेक्निक को अप्लाई करते हैं अपने पेशेंट्स में और बहुत अच्छे रिजल्ट्स उन्हें देखने में आते हैं। तो habit reversal training के बारे में जब आप जानेंगे तो आप देखेंगे कि कितनी आसान और कितनी सिंपल टेक्निक है और कैसे इसकी मदद से ना ही सिर्फ अल्कोहल यूज़ जैसी प्रॉब्लम्स, जो habit related, addiction related problems होती हैं, वो ही सिर्फ सॉल्व की जा सकती हैं, ऐसा नहीं है। जबकि आप देखेंगे कि इससे बहुत सारी ऐसी हैबिट बेस्ड प्रॉब्लम्स भी आप इससे ट्रीट कर सकते हैं और habit reversal training जो है वह बहुत सारे डिसऑर्डर्स में अप्लाई की भी जाती है। तो नई है इसलिए नहीं कि वो टेक्निक ही नहीं है, अप्लाई तो वो बहुत सारे डिसऑर्डर्स में की जाती है, पर alcohol addiction में इसके बहुत प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स देखे जा रहे हैं, बहुत फ़ायदे देखे जा रहे हैं। इसीलिए मैंने चाहा कि आपसे alcohol addiction के ट्रीटमेंट के लिए एक ऐसे नए और एक ऐसे क्रांतिकारी ट्रीटमेंट के बारे में डिस्कस करूं जो शायद आने वाले करीब 10-20 सालों में बहुत ही ज़्यादा अप्लाई किया जाएगा और बहुत ही धड़ल्ले से शायद इस पर रिसर्च भी होंगे और इसके बारे में ट्रेनिंग प्रोग्राम्स भी होंगे और ये सिखाई भी जाएंगी। आगे आने वाले समय में आप शायद देखेंगे कि यही ट्रीटमेंट सबसे ज़्यादा अप्लाई किया जाएगा साइकोलॉजिकल मैनेजमेंट में, किसकी, अल्कोहल या ड्रग एडिक्शन की मैनेजमेंट में। तो आइए इस पर बात करते हैं। बहुत सारे बिहेवियरल थेरेपीज addiction के ट्रीटमेंट में बहुत सक्सेसफुल, बहुत कामयाब साबित हुई हैं। हालांकि ज़्यादातर जो alcohol treatments होते हैं, I mean addiction के ट्रीटमेंट्स होते हैं, वे कॉग्निटिव थेरेपी पर बेस्ड होते हैं। बिहेवियर थेरेपीज इसमें केवल गोल मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए ही यूज़ की जाती है।
गोल मैनेजमेंट ट्रेनिंग होती है, जीएमटी जिसे कहते हैं, यह बहुत आम तौर पे कॉग्निटिव बिहेवियरल इंटरवेंशन होती है जो इस्तेमाल में लाई जाती है। बेसिकली आइडिया ये होता है गोल मैनेजमेंट ट्रेनिंग को लेकर कि जब कोई व्यक्ति अल्कोहल एडिक्ट हो जाता है तो अल्कोहल के addiction की वजह से वे अपने लाइफ के गोल्स अचीव नहीं कर पाता या उनको परस्यू ही नहीं कर पाता। कहीं ना कहीं वो बहुत मोटिवेशन की कमी महसूस करता है, जिसे आमतौर पर हम कहते हैं कि will power की कमी महसूस होती है। और will power की या खुद पर कंट्रोल की कमी के कारण, सेल्फ कंट्रोल के कमी के कारण अक्सर वह या तो शराब छोड़ नहीं पाते या अपने गोल्स और अपने लाइफ के जो पर्पस हैं, टारगेट्स हैं, उनको अचीव नहीं कर पाते। तो कॉग्निटिव कंट्रोल की कमी, कॉग्निटिव मतलब थिंकिंग का जो कंट्रोल होता है जिसे will power कहते हैं, will power की कमी, सेल्फ कंट्रोल की कमी और अपने लक्ष्य अचीव ना कर पाने में सक्षम होना, मतलब अपने गोल्स के प्रति बहुत मोटिवेटेड ना रहना, ये मेजर प्रॉब्लम्स हैं alcohol addiction में। और इन्हीं को टारगेट करके ट्रीटमेंट अक्सर दिया जाता है, साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट दिया जाता है, जिसमें कोशिश यही की जाती है कि अगर किसी का सेल्फ कंट्रोल या मोटिवेशन अगर कम हो गया है, वह व्यक्ति जो है वह अपने गोल्स को अचीव नहीं कर पा रहा है या अल्कोहल छोड़ने में मोटिवेशन नहीं बना पा रहा है या अल्कोहल छोड़ने में कंट्रोल नहीं है उसका, तो इन चीज़ों में सुधार करो, सेल्फ कंट्रोल बढ़ाओ, मोटिवेशन बढ़ाओ, गोल्स को लेकर उनकी मोटिवेशन और उनका फोकस जो है वह बढ़ाओ, उनके अंदर पॉजिटिविटी लाओ ताकि वह अपने गोल्स के प्रति बहुत कॉन्फिडेंट हो पाएँ। मतलब गोल मैनेजमेंट ट्रेनिंग करो, जीएमटी करो। इसी के साथ एक मोटिवेशनल एनहेंसमेंट थेरेपी भी दी जाती है, एमईटी, जो कि मोटिवेशन को बढ़ाने का काम करती है, जिसका टारगेट इस पर होता है। तो एक थेरेपी मोटिवेशन पर काम कर रही है, एक थेरेपी गोल्स को मैनेज करने पर काम कर रही है और साथ ही साथ एक थेरेपी कॉग्निटिव वाली सेल्फ कंट्रोल पर काम कर रही है। तो ऐसे alcohol addiction के ट्रीटमेंट को अप्रोच किया जाता है आमतौर पर। अब जो habit reversal training है वो इन सबसे बिल्कुल अलग है। एक तो वो बिहेवियरल ट्रेनिंग है, behavior therapy है, वो थिंकिंग पर वर्क नहीं करती ज़्यादा। आपकी सोच विचारने की शक्ति, सोच विचारने की क्षमता, आपका खुद को मोटिवेट करने की जो क्षमताएं हैं उस पर बहुत ज़्यादा वर्क नहीं करती। ये काम करती है आपकी हैबिट डेवलपमेंट जो हुई है alcohol addiction में उस पर सीधे तौर पे आपकी आदत को टारगेट करती है। सीधे तौर पर ये आपकी हैबिट, आपकी जो लत है उसके अंदर जो आपका जो एक ऑटोमेटिक बिहेवियर है उस पर टारगेट करती है। Habit reversal training को समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी हो सकता है अपने alcohol addiction के मैनेजमेंट में। हालाँकि ये वीडियो अल्कोहल मैनेजमेंट पर है, पर ड्रग्स के मैनेजमेंट में या किसी दूसरी addiction के मैनेजमेंट में, जैसे कि गैम्बलिंग हो गई, वीडियो गेम addiction हो गई, इंटरनेट addiction हो गई, सोशल मीडिया addiction हो गई, कई जगहों पर इसको इस्तेमाल में लाया जा सकता है, कई सारी प्रॉब्लम्स में इसको अप्लाई किया जा सकता है। तो पहले जानते हैं कि habit reversal training होती क्या है।
Habit reversal training, जिसको कि habit reversal therapy भी कह देते हैं, HRT, वो एक ऐसी इंटरवेंशन है, एक ऐसी ट्रीटमेंट अप्रोच है जिसमें हमें सबसे पहले तो अपने बिहेवियर्स, खास करके जो हैबिचुअल बिहेवियर्स है जिसकी यहाँ बात हो रही है, उसके प्रति अवेयर होना पड़ता है, अवेयरनेस डेवलप करनी पड़ती है, जागरूक होना पड़ता है और साथ ही साथ ऐसे बिहेवियर्स लर्न करने पड़ते हैं, एडॉप्ट करने पड़ते हैं, ऐसे कुछ ऑल्टरनेटिव बिहेवियर्स को हमें अपनाना पड़ता है, एडॉप्ट करना पड़ता है, जिससे कि हम अपने एडिक्शन वाली लत और बिहेवियर जो है उसको कम कर दें, उसको हटा दें। नए बिहेवियर्स डेवलप करने के लिए ट्रेन होना पड़ता है। इसको अभी हम डिटेल में बात करेंगे क्योंकि ये बहुत जनरल सी बात हुई। इंपल्स कंट्रोल डिसऑर्डर्स जो होते हैं, इंपल्स कंट्रोल मतलब जिसमें व्यक्ति बहुत उत्तेजित हो जाता है बहुत ही छोटे समय में, इच्छा होती है, उत्तेजना होती है, उनके ट्रीटमेंट में अक्सर habit reversal training को बहुत कॉमनली यूज किया जाता है। हालाँकि सिर्फ गुस्से के प्रति व्यक्ति में उत्तेजना या इच्छा नहीं आती, कई बार कुछ ऐसे बिहेवियर्स में भी उत्तेजना आती है जिसका गुस्से से कोई लेना देना नहीं है। जैसे कि बच्चों में और कुछ एडोलेसेंट्स में, टीनेजर्स में एक प्रॉब्लम मिलती है जिसे कहा जाता है टिक्स डिसऑर्डर, टॉरेट सिंड्रोम। इसके अंदर इनवॉलेंट्री टिक्स होते हैं। बच्चा जो होता है वह ना चाहते हुए भी कुछ ऐसे बिहेवियर शो करता है, टिक्स जिसे कहते हैं, जो बहुत फास्ट होते हैं, इंटेंस होते हैं और जिसके अंदर उनको परफॉर्म करने की उत्तेजना बहुत ज़्यादा होती है, जिस पर बच्चे का कंट्रोल नहीं होता। आप इस बारे में जानकारी इंटरनेट पर ले सकते हैं कि टिक्स डिसऑर्डर क्या होता है, कैसा होता है। यूट्यूब पर भी इसकी बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं। इस वीडियो में मैं उस पर ज़्यादा चर्चा नहीं करूंगा। तो उसी तरीके से जहां पर हम बहुत ही ऑटोमेटिक और बहुत उत्तेजना वाले, ललक वाले और बहुत ही इम्पल्स वाले बिहेवियर शो करते हैं, जिसमें हम बहुत सोच समझे बिना कोई भी बिहेवियर शो करते हैं, कोई भी व्यवहार करते हैं, जिसमें सोचने समझने की ताकत बहुत कम हो जाती है और ना चाहते हुए भी हम वो बिहेवियर बार-बार करते जाते हैं, इच्छाएं बहुत ज़्यादा तीव्र हो जाती हैं, रोक नहीं पाते खुद को, उन बिहेवियर्स में, उन एडिक्शंस या उन हैबिट्स को कंट्रोल करने में habit reversal training या थेरेपी यूज की जाती है, जिसमें हमें इन बैड हैबिट्स को, मैल एडेप्टिव हैबिट्स को, पुअर हैबिट्स को और एडिक्टिव हैबिट्स को कंट्रोल किया जाता है, उसमें उनको चेंज किया जाता है और उनकी बजाय एक नई हैबिट, नए बिहेवियर, नए व्यवहार जो है वो हमें एडॉप्ट करना सिखाया जाता है, ट्रेन किया जाता है, ताकि हम बैड हैबिट्स छोड़ दें, उनसे दूर हो जाएं। तो ये तो रहा बेसिक habit reversal training के बारे में। अब बात करते हैं कि habit reversal training के कंपोनेंट्स क्या हैं, कैसे की जाती है, क्या स्टेप्स हैं इसके। ये हमें जानना समझना बहुत ज़रूरी है। यहाँ मैं ब्रीफ में बताऊंगा, बहुत थोड़ी सी जानकारी दूंगा। इसके ऊपर और भी वीडियोस मैं बनाऊंगा जो कि एडिक्शन या कुछ दूसरे डिसऑर्डर्स में इसको कैसे यूज़ करते हैं और इसके स्टेप्स कैसे हम इम्प्लीमेंट करते हैं उसके बारे में। फिलहाल यहाँ पर मैं एक ब्रीफ ओवरव्यू आपको दूंगा कि habit reversal training के पांच मोटे तौर पे इंपॉर्टेंट स्टेप्स कौन से होते हैं। पांच स्टेप्स में इसे किया जाता है।
लक्ष्य, एम, गोल यही है कि नए हैबिट्स और नए बिहेवियर्स लर्न करने हैं, पुराने वालों को रिप्लेस करना है और उन्हें बंद कर देना है। रोकना नहीं है, जबरदस्ती कंट्रोल नहीं करना, जबरदस्ती दबाना नहीं है। आमतौर पे जो गलती करते हैं पेशेंट वो ये करते हैं कि alcohol addiction या अगर अल्कोहल की लत भी है, अगर भले ही वो डिसऑर्डर ना बना हो, तो उसको रोकने की, दबाने की कोशिश करते हैं, जो कि सेल्फ कंट्रोल वाली थ्योरी में बोला जाता है या उसकी थेरेपी में जिस पर टारगेट किया जाता है। नहीं, यहाँ सेल्फ कंट्रोल, खुद को दबाना, खुद को रोकना, वो सब चीजें शामिल नहीं है। और यही सबसे अच्छी चीज है habit reversal training की कि यह हमारे दिमाग के ऐसे हिस्से पर, ऐसे पहलू पर काम करती है जिसमें हम कंट्रोल के ऊपर फोकस नहीं करते, मोटिवेशन पे फोकस नहीं करते, हम हैबिट को चेंज करने के लिए नए बिहेवियर्स को लर्न करने पर फोकस करते हैं और साथ ही साथ अवेयरनेस पर भी टारगेट करते हैं, मतलब अवेयरनेस को जरिया बनाते हैं। तो आइए देखते हैं इसके पाँच स्टेप्स कैसे हैं। पहला है गेनिंग अवेयरनेस, जागरूकता डेवलप करना, बढ़ाना। पहला सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होता है अपनी जो सेल्फ डिस्ट्रक्टिव हैबिट्स हैं, खुद का नुकसान पहुँचाने वाली जो आदतें हैं, उनके प्रति जागरूक होना, अवेयर होना। सबसे पहले इनको रोकने के लिए जरूरी होता है कि हम अलग-अलग मोमेंट्स में, अलग-अलग पलों में, क्षणों में इसके प्रति अवेयर रहें। अब आप कहेंगे कि मैं तो अपने इन आदतों के लिए अवेयर हुई, मुझे पता है कि मैं शराब पी रहा हूँ, मुझे पता है कि मैं बहुत ज़्यादा शराब पी रहा हूँ, बहुत ज़्यादा मेरी लत है, बहुत ज़्यादा मेरी आदत है। यहाँ इस बारे में बात नहीं हो रही। अक्सर जब आपके अंदर एक तीव्र इच्छा होती है अल्कोहल पीने की, उस समय आपकी जो जागरूकता होती है, आपकी जो अवेयरनेस होती है, वो इस बारे में नहीं होती कि मैं आदतन ऐसा कर रहा हूं, मेरे को आदत हो रही है, या मैं अभी इस ललक के लिए इस तरह से जागरूक होता हूं कि मुझे यह दिखाई दे रहा है कि यह केवल एक ललक है, केवल एक आदत है, केवल एक ऐसी आदत है जिसे मैं केवल दोहराए जा रहा हूं, बार-बार रिपीट किए जा रहा हूं। इसका नजरिया बदला जाता है। आपको सुनने में कुछ चीजें सेम लगेंगी, आपको लगेगा कि ये तो मैं वैसे भी जानता ही हूं, करता ही हूं, पर जब आप इसकी थेरेपी में आएंगे तो इसकी अलग स्ट्रेटजी, अलग तरीके से इसको करना आपको बताया जाएगा और आपको समझाया जाएगा कि आपके आम तौर पे ललक वाले ज्ञान और अवेयरनेस से ये वाली अवेयरनेस ट्रेनिंग कैसे डिफरेंट है, कैसे अलग है। पर शुरू में जब हमें ललक उठनी शुरू होती है, जब हमें अंदर से उत्तेजना और इच्छा उठनी शुरू होती है, हम उस समय अपनी अवेयरनेस को लेकर जाते हैं, क्योंकि अक्सर ये होता है कि हम अवेयरनेस ना रखने के कारण अक्सर हथियार डाल देते हैं, मतलब सरेंडर कर देते हैं अपनी addiction के हाथों, addiction के सामने। तो यहाँ पर आपको अवेयरनेस के थ्रू जो वार्निंग साइंस हैं, जो उत्तेजना या इच्छा के जो सबसे शुरुआती पल हैं, उसके प्रति अवेयर कराया जाता है, उसके प्रति आपको जागरूक बनाया जाता है, जिससे कि जब आप आगे अपनी हैबिट को चेंज करने जाएं तो आपके लिए आसान हो, आप हमेशा अपने मन में यह बात बना सकें, रख सकें कि आपको एक ऐसी आदत है जो सेल्फ डिस्ट्रक्टिव है और जो आपका नुकसान कर सकती है या करती है, और उस आदत के प्रति आपको अवेयर होना है, उस फीलिंग के प्रति अवेयर होना है।
आमतौर पे उस फीलिंग के प्रति आप अवेयर नहीं होते। आप अगर अवेयर होते हैं तो किस बारे में? आपके दिमाग में जो फोटो आती रहती है, बार-बार विचार घूमता रहता है शराब की बोतल का, शराब के गिलास का, शराब के टेस्ट की जो महक आपके मन में आने लगती है, आपका ध्यान केवल उसी पर जा रहा होता है, उसी की वजह से ललक होती है। तो आपके अंदर जो इच्छा उठती है, जागरूकता आती है, वो शराब के प्रति आती है, आदत के प्रति, ललक के प्रति, वो जो अंदर अपने अंदर जो फीलिंग्स आ रही हैं उसके प्रति नहीं आती। आप उन फीलिंग्स के प्रति नहीं जागरूक हो पाते। तो यहाँ अवेयरनेस की पूरी क्वालिटी को बदला जाता है। अभी आगे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अवेयरनेस और आपकी जो अल्कोहल की जो ललक है वो कैसे अलग है। दूसरा स्टेप होता है डेवलपिंग अ कॉम्पिटेंट रिस्पॉन्स या कॉम्पिटिंग रिस्पॉन्स। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप आता है, इसी में पुरानी हैबिट्स को बदल के नई हैबिट डेवलप की जाती है। इसको कहते हैं developing a competing response. Competing मतलब एक प्रतिस्पर्धा करने वाला रिस्पॉन्स या बिहेवियर लर्न करते हैं। कुछ ऐसे competing response, response basically behaviour होता है, कुछ ऐसा कंपीटिंग, कंपीटिंग मतलब कंपटीशन देने वाला बिहेवियर लर्न किया जाता है, उसकी आदत डाली जाती है, उसको सीखा जाता है, जो उस समय जब आप अल्कोहल पीने की इच्छा कर रहे हैं और आप अल्कोहल लेने की तरफ बढ़ रहे हैं, उस तरफ आप एक ऐसा कंपीटिंग बिहेवियर डेवलप करते हैं जो आपको अल्कोहल की तरफ ना ले जाकर आपका रास्ता बदल दे, आपको कुछ दूसरी चीज करने पर मजबूर करे, या आप कुछ ऐसा दूसरा कुछ बिहेवियर शो करें जिससे कि आपकी ललक कम होने में आपको मदद मिले, आपको उसे रोकने में, दूर करने में आपको हेल्प मिले। जैसे अक्सर ये एक हम बिहेवियर लर्न कर सकते हैं या इसकी आदत डाल सकते हैं। जैसे जब भी आपका मन करे कि आप बोतल में से निकाल के गिलास में अल्कोहल भर रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, गिलास में भरने की बजाय उसे एक और बोतल में डाल देंगे और उस बोतल को बंद करके किसी फ्रिज में या किसी जगह पर रख देंगे। या कई मामलों में क्या कराया जाता है कि आप गिलास में थोड़ी सी शराब लेंगे और बजाय उसको अपने पेट में डालने के आप सिंक में डाल देंगे, वॉश बेसिन में जाके वहां पर उंडेल देंगे उसे। कुछ ऐसा बिहेवियर करना है जो उसी समय जब आपके मन में ललक उठ रही है और आपका हाथ जो है गिलास की तरफ बढ़ रहा है और आपका पीने का मन कर रहा है या बोतल से पीने का मन कर रहा है, उसी समय आप कुछ ऐसा बिहेवियर शो कर दोगे, एक ऐसे बिहेवियर की तरफ अपना ध्यान ले जाओगे जो बिल्कुल ऑल्टरनेटिव हो, बिल्कुल कंपीटिंग हो, मतलब इसी बिहेवियर से मिलता जुलता हो पर उसका कॉन्सिक्वेंस अलग हो। कॉन्सिक्वेंस मतलब वो गिलास आपके मुंह में लग के आपके शराब जो है आपके पेट में ना जाके कहीं और चली जाए, बस। तो बिल्कुल लास्ट में अपना रास्ता बदल ले वो। जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं बड़ी तेज और आप देख रहे हैं कि सामने अचानक से कोई और गाड़ी आ गई और आपको अचानक से अभी दिखा, तो आप एकदम से अपना स्टीयरिंग मोड़ के एकदम से गाड़ी का रास्ता बदल लेते हैं। आप सीधा उसी जगह नहीं चलते रहते क्योंकि आपको पता है कि वहां जाने से तो खतरा है। आपको पता है अगर मैंने सीधा चला तो नुकसान होगा, एक्सीडेंट होगा, गाड़ी को भी नुकसान, जान को भी नुकसान। तो आप क्या करते हो, खतरे की पहचान करके अपना रास्ता बदल लेते हो। तो यहाँ भी वही करना होता है, पहले अवेयरनेस लानी होती है, खतरे की जागरूकता चाहिए, आदत की जागरूकता चाहिए और फिर जैसे ही आगे बढ़ रहे हो, बढ़ते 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 अपना रास्ता बदल लिया, मतलब एक और मिलता जुलता बिहेवियर शो कर दिया। बिल्कुल अलग नहीं करना। आमतौर पे क्या बोलते हैं कि अच्छा शराब मत पियो, शराब पीने की जगह आप क्या करो, शाम को कोई और काम करना शुरू कर दो। जैसे मान लो कि शाम के टाइम आप शराब पीने की जगह कोई गाना सुनना शुरू कर दो या कुछ ऐसा। पर आपका मन जो है ना बार बार ललचाता रहेगा, मन में बार बार शराब की तस्वीर घूमती रहेगी। तो यहाँ क्या किया जाता है, यहाँ पर बहुत बारीकी से आपको उसी समय उसी बिहेवियर के दौरान आपको दूसरा बिहेवियर करने की तरफ मोड़ दिया जाता है। तो आप धीरे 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 क्या करते हो, जब इसको बार बार रिपीट करते हो तो आपकी आदत बन जाती है, आप आदत में इसको ले आते हो और नया बिहेवियर लर्न करते हो, तो आपके अल्कोहल कंजम्पशन जो है वो कम हो जाती है। सबसे पहले कंजम्पशन पर फोकस किया जाता है, उसकी क्वांटिटी कम होती है और धीरे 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 अल्कोहल का इंटेक ही आप कम कर देते हो, आपकी ललक कम हो जाती है। तीसरा इंपॉर्टेंट स्टेप आता है रिलैक्सेशन ट्रेनिंग। जब आप ये सब कर रहे हो, आप इतना अल्कोहल के बिहेवियर्स को चेंज कर रहे हो या आप अपनी हैबिट को चेंज कर रहे हो, नए बिहेवियर अपना रहे हो, तो आप बड़े बेचैन और परेशान हो जाओगे। तो ज़रूरी होता है कि उस समय रिलैक्स किया जाए, उस समय कुछ ऐसा डीप ब्रीदिंग या कुछ ऐसा मेडिटेशन या माइंडफुलनेस जैसा कुछ एक्सरसाइज की जाए जिससे आप अपने को रिलैक्स कर सको। रिलैक्स होने की वजह से आप अपने इन बिहेवियर्स को एडॉप्ट भी कर पाओ और शांत मन से आप अपने को बदलने की तरफ आगे भी बढ़ पाओ। रिलैक्सेशन से क्या होता है, जब आप एडिक्टेड बिहेवियर शो कर रहे होते हो, शराब पीने की ललक जो है आपकी आपको शराब की तरफ लेकर जा रही है, तो आप क्या करते हो, आप अपने अंदर उठ रहे स्ट्रेस को कम करने की कोशिश करते हो। क्योंकि खासकर क्या होता है, जैसे ये कंपीटिंग बिहेवियर दिखाए, कंपीटिंग रिस्पॉन्स, ये परफॉर्म करना भी आपके लिए बड़ा स्ट्रेसफुल हो सकता है, बड़ा तनाव देगा, बड़ी बेचैनी, बड़ी परेशानी देगा आपको, बड़ी अंदर से बेचैनी महसूस होगी और एक ललक महसूस होगी। तो वो जो स्ट्रेस है उसको कम करने के लिए रिलैक्सेशन की जाती है, जिससे कि आप अपने को शांत मन से, शांत भाव से आप एक नए बिहेवियर की तरफ बढ़ सकते हो, आप अपने ट्रिगर्स के प्रति कंट्रोल रख सकते हो, क्योंकि मन में बार-बार वो इच्छा उठेगी तो आप उसकी तरफ बढ़ने से अपने को रोक सकते हो। तो थोड़ा आपको अपने भावनात्मक रूप से अपने को इमोशनली कंट्रोल रेगुलेट करना भी उस समय ज़रूरी होता है। और जितना आप इसको करने लगोगे, जितना धीरे-धीरे आप करने लगोगे, रिलैक्स भी ज़्यादा रहोगे और आपके लिए आसान भी हो जाएगा। तब उस टाइम पर स्ट्रेस और एंग्जाइटी ज़्यादा नहीं आएगी। चौथा स्टेप है बिल्डिंग द मोटिवेशन. यहाँ पर मोटिवेशन वाला एस्पेक्ट आता है। मोटिवेशन बनाने के लिए हम ओपरेंट कंडीशनिंग या ओपरेंट लर्निंग पर फोकस करते हैं, मतलब सिंपल भाषा में रिवॉर्ड्स पर फोकस करते हैं। जैसे आपने जब अपनी अल्कोहल की जो बिहेवियर है उसमें कमी लाए, तो आप क्या करोगे, किसी ऐसे व्यक्ति को अपने घर में जो नोटिस कर रहा है ये सारी चीज़ें, जिसकी प्रेजेंस में आप ये सब कर रहे हो, उनको कहोगे कि वो आपको प्रेज करें।
या वो खुद ही उनके सपोर्ट से ही आप धीरे-धीरे इस आदत को दूर करने की तरफ आगे बढ़ें, जिसमें सेशन के अंदर, थेरेपी के अंदर आपके अलावा आपके कोई ना कोई फैमिली मेंबर भी इन्वॉल्व हो सकते हैं और उनको बताया जा सकता है कि वो किस तरीके से आपको अलग-अलग टाइम पर मोटिवेट करें। जैसे दिन के किसी अलग समय पर किया जा सकता है, या जब आप अल्कोहल का जब आप एक नया बिहेवियर शो कर रहे हो तो उस टाइम पर जब आप नई हैबिट शो कर रहे हो उस टाइम पर आपको प्रेज़ किया जा सकता है, या थेरेपिस्ट भी आपको जो है रेगुलर टाइम पर जो है वो मोटिवेट कर सकता है। खुद भी आप अपने को मोटिवेट कर सकते हो अलग-अलग तरीके से। तो कहीं ना कहीं आप मोटिवेशन ढूंढते हो, मोटिवेशन का सोर्स ढूंढते हो और धीरे-धीरे अपने को ऐसी दिशा में ले जाते हो, अपने को और ज़्यादा एंकरेज करते हो, जिससे कि आपको फर्दर इस नई हैबिट को डेवलप करने में मोटिवेशन रहे, एंकरेजमेंट रहे, आपका उत्साह बना रहे। पांचवा और लास्ट स्टेप आता है जनरलाइजेशन। मतलब आपने केवल घर में कुछ देर के लिए जब आपको अल्कोहल की ललक होती है तब आपने इसे अप्लाई किया, पर अब आप इसे अलग-अलग सिचुएशंस में भी अप्लाई करोगे, जनरलाइज करोगे, एक स्पेसिफिक सिचुएशन से जनरल सिचुएशंस की तरफ जाओगे, तो अलग-अलग सिचुएशंस में भी आप कर सकते हो। मान लो आप किसी पार्टी में गए जहां पर सारे लोग अल्कोहल ले रहे हैं, तो वहां पर भी आप ये बिहेवियर शो करोगे। आप शादी में गए या किसी फंक्शन में गए, वहां पर भी अगर आप इस तरीके से देख रहे हो लोग आपको शराब पीते हुए दिख रहे हैं और आपका मन कर रहा है, तो भी आप वहां पर भी ये बिहेवियर शो कर सकते हो। साथ ही साथ आप और भी कई तरह से नए-नए सिचुएशंस में इसे अप्लाई करना लर्न भी कर सकते हो। तो ज़रूरी नहीं है कि जो आमतौर पे जिन सिचुएशंस में आप जा रहे हो जहां पर लोग शराब पीते हैं और आपके अंदर इच्छा होती है पीने की, वहीं पर आप कंट्रोल करें। नए बिहेवियर्स भी आप डेवलप कर सकते हो। जैसे मान लीजिए आप जनरलाइजेशन इस तरह से भी होगी कि आप शराब की दुकान के पास से निकल रहे हो जहां से आप अक्सर रेगुलरली शराब लेते हो, तो वहां आप शराब की दुकान पे जाने की बजाय उसके पड़ोस की दुकान पर चले जाएं जो स्नैक्स की या किसी भी दूसरी टाइप की शॉप होगी, और कंपीटिंग रिस्पॉन्स होगा ये, जहां पर आप अलग-अलग सिचुएशंस में आप अप्लाई करना सीख रहे हो। मतलब बजाय शराब की दुकान पर जाने के उसके आस पड़ोस की 2-3 दुकानों से कुछ और शॉपिंग करके आ जाओ। ये भी धीरे-धीरे धीरे आपके उस बिहेवियर को चेंज करने में मोटिवेट करेगी, आपको उधर से दूर होने में मोटिवेट करेगी। तो ऐसे कई सारे तरीके इस्तेमाल में लाए जा सकते हैं जिससे धीरे-धीरे आराम से सावधानी के साथ बहुत सेफ तरीके से आप अपनी अल्कोहल की ललक को दूर कर सकते हो। रियल वर्ल्ड सेटिंग्स में, रियल वर्ल्ड एनवायरनमेंट में आप चेंज कर सकते हो। तो अब हमने जाने ये 5 महत्वपूर्ण स्टेप्स, 5 महत्वपूर्ण कंपोनेंट्स, एस्पेक्ट्स, पहलू इस ट्रीटमेंट के। ये सब करने जरूरी हैं, अलग-अलग तरह से इनको इंप्लीमेंट किया जाता है। तो मेंटल हेल्थ के इन इश्यूज में, खासकर एडिक्शन वाले इश्यूज में, प्रॉब्लम्स में, प्रॉब्लमेटिक बिहेवियर्स में HRT काम करती क्यों है, कैसे काम करती है?
हालाँकि 1970-80 के दशक से अलग-अलग बिहेवियरल डिसऑर्डर्स के ट्रीटमेंट में habit reversal training को यूज किया जाता रहा है, पर अल्कोहल पर एक समय में बहुत चर्चा होती थी, बहुत बहस होती थी कि इसके ट्रीटमेंट में habit reversal training काम नहीं करेगी, काम ही नहीं करती। ऐसा कुछ शोधकर्ता, कुछ ऐसे एक्सपर्ट्स थे जो बोलते थे। कुछ शोधकर्ताओं ने इस पर इम्प्लीमेंट भी किया, इसको सिखाने की कोशिश भी की, पर उन्होंने देखा कि आमतौर पे लोग सीख नहीं पा रहे, कर नहीं पा रहे। पर हुआ ये कि बहुत अच्छे पिछले 15-20 साल में कंट्रोल्ड ट्रायल्स हुए हैं, जिन्हें रैंडमाइज्ड कंट्रोल ट्रायल कहते हैं, आरसीटी, जिसमें बहुत गहन अध्ययन के साथ रिसर्च किया जाता है और ट्रीटमेंट की सटीकता और ट्रीटमेंट की एप्लीकेबिलिटी, मतलब वो काम करेगा या नहीं करेगा, इसे देखने के लिए काफ़ी सारे शोध हुए और ऐसा पाया गया कि addiction के ट्रीटमेंट में अगर सही तरीके से अगर अप्रोच किया जाए तो habit reversal training बहुत अच्छे असर लाता है, बहुत लंबे टाइम तक बनाए हुए असर भी लाता है, बहुत लंबे समय तक असर बने रह सकते हैं इसकी हेल्प से। तो इसे एक बहुत अच्छे ऑल्टरनेटिव के तौर पे देखा जाने लगा। अब रिसेंटली पिछले कुछ 4-5 साल में 2015-16 के बाद और भी इस पर ऐसे काफ़ी सारे शोध छपने शुरू हो चुके हैं, जहां पर यह माना जाता है कि शायद अगले 10-20 साल में इस टेक्निक पर इतने शोध होंगे, इतने शोध होंगे कि शायद इसे ही एक मेन ट्रीटमेंट के तौर पे मान लिया जाए alcohol addiction के ट्रीटमेंट के लिए। इसमें क्या होता है, हमारे दिमाग के उन हिस्सों को इस्तेमाल में लाया जाता है या टारगेट किया जाता है जिसमें हमें एक्चुअल में ललक उठती है। तो ऐसा माना जाता है कि अल्कोहल यूज जो होता है, alcohol addiction जो होता है, उसमें हमारा जो दिमाग है वो ऑटोमेटिक हो जाता है। हमारे दिमाग में जो ललक होती है वो ऑटोमेटिकली उठती है। तो बहुत सारे ऐसे दूसरे जो बीमारियां हैं जिनमें ऑटोमेटिक तरीके से हमारे मन में इच्छा होती है किसी बिहेवियर को करने की, तो उस ऑटोमेटिक बिहेवियर को कंट्रोल करने में अल्कोहल के मामले में भी उतना ही ज़्यादा ये habit reversal training एप्लीकेबल हो सकती है। तो हमारे अंदर जो ऑटोमेटिक बिहेवियर डेवलप करने की जो टेंडेंसी है उसको चेंज करना और उसके ऑटोमेटिसिटी से बदलकर उसको अपने हिसाब से मोड़ देना। नई हैबिट जब हम लर्न करते हैं तो अपने हिसाब से बिहेवियर को मोड़ देते हैं। यहाँ पर हमारे ऑटोमेटिसिटी को चेंज करने में बिहेवियर के अपने आप होने की जो टेंडेंसी है ऑटोमेटिक तरीके से, उसको रोकने में, बदलने में ये काम करती है। तो आप ऑटोमेटिकली बार-बार शराब की तरफ नहीं जाते, आप अपने बिहेवियर को खुद ही बदल देते हो और खुद ही उसको चेंज कर देते हो और अपने ऊपर बेहतर कंट्रोल डेवलप कर पाते हो, बेहतर तरीके से अपने ऊपर एक सेल्फ कंट्रोल ला पाते हो। तो ये जो टेक्निक है ये mindfulness meditation, mindfulness technique, mindfulness skill के बेस पे वर्क करती है, उसी को आधार बना के ये एक सक्सेसफुल रिजल्ट्स लाती है। और माइंडफुलनेस आजकल बहुत ज़्यादा इंप्लीमेंट की जाती है एंग्जाइटी, ओसीडी, डिप्रेशन, फोबिया और कुछ दूसरे ऐसे बीमारियों में, दूसरे ऐसे मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम्स में उनको ट्रीट करने में बहुत सक्सेसफुल रिजल्ट्स देखे जाते हैं। तो addiction treatment में भी अगर हम माइंडफुलनेस को बेस बनाकर habit reversal training को जब हम करते हैं तो उसमें वो अच्छे असर लाती है addiction के बिहेवियर्स को कंट्रोल करने में और उन्हें हटाने में।
उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, ये जानकारी आपको लाभ देगी। आप अपने थेरेपिस्ट से पूछें, उनसे बात करें कि क्या habit reversal training वो आपको करा सकते हैं, क्योंकि मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे थेरेपिस्ट और बहुत सारे साइकेट्रिस्ट डॉक्टर्स जो हैं वे या तो इसके बारे में जानते नहीं हैं या अगर जानते हैं तो इसे इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं addiction के मामले में। तो एडिक्टिव बिहेवियर्स को कंट्रोल करने में, एडिक्टिव बिहेवियर्स को दूर करने में habit reversal training का उपयोग किया जा सकता है। इसकी तरफ आप बढ़ सकते हैं, अपने थेरेपिस्ट से बात करें, या अगर आपका थेरेपिस्ट आपको नहीं दे रहा है तो आप किसी और थेरेपिस्ट से भी पूछ सकते हैं कैसे वो इस थेरेपी, इस टेक्निक की मदद से आपके एडिक्टिव बिहेवियर्स को दूर करने में आपकी हेल्प कर सकते हैं। इस वीडियो को सुन के आपके मन में बहुत सारे प्रश्न उठे होंगे, पर इन सभी प्रश्नों का जवाब मैं दूंगा। या तो आप मुझे कमेंट करें वीडियो के नीचे, उसमें मैं आपके जवाब दूंगा सवालों के, या फिर मैं और वीडियोस बनाऊंगा जिसके थ्रू मैं आपको और अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा कि habit reversal training या habit reversal therapy alcohol addiction को दूर करने में कैसे काम करती है। इसी के साथ ड्रग एडिक्शन में भी हेल्प कर सकती है, और अगर आप चाहें तो अगर आप दूसरे तरीके के एडिक्टिव बिहेवियर्स भी रखते हैं, जैसे mobile addiction, WhatsApp addiction, social media addiction, internet addiction, न जाने और ऐसे कितने तरीके के एडिक्शंस अगर आप रखते हैं, या जैसे गैम्बलिंग हो गया, तो उसमें इसको अप्लाई करके देख सकते हैं, उसमें भी आप इसकी शुरुआत कर सकते हैं समझने जानने के लिए। अगर वहाँ पर अगर आपको ये हेल्प कर जाए तो आप अल्कोहल की तरफ भी इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आमतौर पे ऐसा होता है कि जब हमें कोई एडिक्शन होती है तो हमें दो तीन और तरीके की एडिक्शंस भी होती हैं, तो हम हल्की वाली एडिक्शन या ज़्यादा नुकसान ना पहुँचाने वाली एडिक्शन को चेंज करें या उसको अगर बदलें, उसके अंदर अगर हम चेंज लाएं तो फिर हम उसे जनरलाइज कर सकते हैं या उसे सीख कर और दूसरे एडिक्टिव बिहेवियर्स में अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आप बाद में alcohol addiction में भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, जिसे भी ज़रूरत हो इस वीडियो की, जिसको आप सुनाना चाहते हो, शेयर करना चाहते हो, उन्हें बताएं, और साथ ही साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो। मैं मेंटल हेल्थ पर वीडियोस बना रहा हूँ जो आपके बहुत काम आएंगी और जो आपको आगे बहुत हेल्प करेंगी अपने ट्रीटमेंट को गाइड करने में। धन्यवाद।